नमस्कार, dechu channel पर आपका स्वागत है। बात करेंगे राजस्थान के मौसम के बारे में। अगले 24 घंटों से लगाकर एक सप्ताह के दौरान कैसा रहेगा मौसम। आज है 25 अप्रैल 2023। राजस्थान में कल से 26 अप्रैल से एक बार फिर से मौसम में बदलाव आने की संभावना है। 26 अप्रैल से लगाकर 30 अप्रैल के बीच में लगभग संपूर्ण जिलों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर खंड दर्जे की बारिश और ओलावृष्टि होने की संभावना है और बारिश के साथ में तेज हवाएं भी चलेगी और धूल भरी हवाएं बीकानेर और जोधपुर संभाग के 27 अप्रैल से फिर से दक्षिण पश्चिम तेज हवाएं चलने की संभावना है। यहाँ पर जोधपुर संभाग की बात करें 25 अप्रैल का ज़्यादातर क्षेत्रों में 100% मौसम शुष्क रहेगा। 26 अप्रैल दोपहर तक ज़्यादातर भागों में मौसम शुष्क रहेगा, लेकिन 26 अप्रैल के दोपहर के बाद में कुछ पाली के क्षेत्र हैं, कुछ सिरोही के क्षेत्र हैं, कुछ जालोर के पूर्वी भाग हैं और छुटपुट जगहों पर जोधपुर के जो पूर्वी भागों पर कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी होने की संभावना है। लेकिन 27 अप्रैल और 28 अप्रैल को जैसलमेर, जोधपुर, बाड़मेर, पाली, जालोर और सिरोही के सभी क्षेत्रों पर हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश होने की संभावना है। 28 अप्रैल को सबसे ज़्यादा बारिश का दौर जोधपुर संभाग के क्षेत्रों पर ही देखने को मिलेगा। यहाँ पर देखा जाए तो बाड़मेर के कई इलाकों पर यानी 28 और 29 अप्रैल को बारिश का दौर देखने को मिलेगा। हालांकि 27 अप्रैल को भी छुटपुट जगहों पर बारिश का दौर जारी रहेगा, लेकिन 28 अप्रैल के दोपहर से लगाकर 29 अप्रैल के दोपहर के बीच में बाड़मेर के कई भागों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज दर्जे की बारिश होने की संभावना है। जो बाड़मेर शहर हैं, बिट्टू, बायतू, उंडू, शिव, बिहार के आसपास के भाग हैं, बालोतरा, पचपदरा के आसपास क्षेत्र हैं और लापुंदरा के आसपास के भाग हैं और कुछ बाड़मेर के जो उत्तरी भाग हैं, बाड़मेर और जोधपुर के छठवें भागों पर भी 28 और 29 अप्रैल को यहाँ पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। जैसलमेर के भागों पर भी यानी 27 अप्रैल से बारिश में बढ़ोतरी होगी। 27 अप्रैल को केवल छुटपुट जगहों पर बारिश का दौर देखने को मिलेगा, लेकिन उन 28 अप्रैल की दोपहर के बाद में जैसलमेर के कई भागों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर खंड तेज बारिश होने की संभावना है। ज़्यादातर भागों में खंड बारिश होगी, लेकिन इक्का दुक्का जगहों पर खंड बारिश के साथ में तेज बारिश भी होने की संभावना है। खासकर जैसलमेर के दक्षिणी और पूर्वी इलाकों की बात करें, जो भिणियाना के आसपास क्षेत्र हैं, फलसून के आसपास क्षेत्र हैं, पोकरण, रामदेवरा, संदन, लाटी, बारू, टेकरा के आसपास के भाग हैं और रन्नौर माता मंदिर के आसपास क्षेत्र हैं, जैसलमेर शहर हैं, हड्डा गाँव के आसपास क्षेत्र हैं, नासना है, भैरवा के आसपास के भागों पर भी यानी 28 और 29 और 30 अप्रैल को देखा जाए तो यहाँ पर बारिश होने की संभावना है।
जोधपुर की बात करें, जोधपुर ज़िले में भी यानी अट्ठाईस उनतीस अप्रैल को कई इलाकों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम मध्यम से लगाकर तेज़ दर्जे की बारिश होने की संभावना है। जोधपुर शहर से लगाकर जोधपुर के जो पश्चिमी भाग है, बालेसर, अगुलाई, सेतरावा, सुलकियातरा, शेरगढ़, dechu के क्षेत्र हैं, लोहावट हैं और कुछ फलोदी के क्षेत्र हैं, बारू टेकरा के आसपास के भाग हैं और कुछ जो त्योरी मतानिया हैं वो से लगाकर लोअर तक देखा जाती है। यहाँ पर देखा जाए तो कहीं कहीं मध्यम से लगाकर एक दो जगह पर खंड दर्जे की बारिश होने की संभावना है। जोधपुर शहर से लगाकर पूरी भागों पर भी देखा जाती है सत्ताईस, अट्ठाईस और उनतीस अप्रैल को देखा जाती है यहाँ पर कहीं कहीं खंड दर्जे की बारिश होगी। ज़्यादातर भागों में खंड बारिश होगी, लेकिन इक्का दुक्का जगहों पर देखा जाए तो बावड़ी, लूणी, बागोड़ा के आसपास के बाग हैं और कुछ जो जौडोली के आसपास के बाग हैं, यहाँ पर भी देखा जाए तो कहीं कहीं हल्की से लगाकर एक दो जगहों पर मध्यम से लगाकर खंड दर्जे की तेज़ बारिश होने की संभावना है। कोटा उदयपुर संभाग की बात करें, यहाँ पर भी आज 25 अप्रैल का ज़्यादातर क्षेत्रों में मौसम शुष्क बना रहेगा, लेकिन कल 26 अप्रैल से यहाँ पर मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। छब्बीस अप्रैल की बात करें, यहाँ पर बांसवाड़ा के क्षेत्र हैं, डूंगरपुर, उदयपुर और झालावाड़, चित्तौड़गढ़, राजसमंद, भीलवाड़ा, बूंदी, बारा और झालावाड़ के आसपास के क्षेत्र पर यहाँ छब्बीस अप्रैल को दोपहर के बाद में भी कहीं कहीं हल्की से लगाकर मध्यम दर्जे की बारिश या बूंदाबांदी होने की संभावना है। लेकिन सत्ताईस अप्रैल से कोटा उदयपुर संभाग के जिलों पर भी बारिश में बढ़ोतरी होने की संभावना है। सत्ताईस अप्रैल के दोपहर से लगाकर अट्ठाईस, उनतीस और तीस अप्रैल को देखा जाए तो कोटा उदयपुर संभाग के कई जिलों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश और ओलावृष्टि बारिश के साथ में तेज हवाएं भी चलने की संभावना है। लेकिन मई के पहले सप्ताह पर भी फिर से मौसम बदलेगा और कहीं कहीं मध्यम से लगाकर खंड तेज बारिश होने की संभावना है। जयपुर, अजमेर, भरतपुर संभाग की बात करें, यहाँ पर भी आज 25 अप्रैल का ज़्यादातर क्षेत्रों में मौसम शुष्क रहने की संभावना है। जो नागौर, अजमेर, टोंक, सवाईमाधोपुर, करौली, धौलपुर, भरतपुर, दौसा, जयपुर, सीकर, चूरू, झुंझुनू सभी क्षेत्रों पर आज 25 अप्रैल का मौसम ज़्यादातर क्षेत्रों में मौसम शुष्क रहेगा। लेकिन 26 अप्रैल से यहाँ पर फिर से मौसम में बदलाव देखने को मिलेगा। छब्बीस अप्रैल को केवल खंड बारिश होगी। सभी जिलों पर बादलों की आवाजाही है छब्बीस अप्रैल के दोपहर के बाद में बड्डे की और छुटपुट जगहों पर कहीं कहीं बूंदाबांदी होने की संभावना है। लेकिन सत्ताईस अप्रैल से यहाँ पर कई इलाकों पर बारिश में बढ़ोतरी होगी और कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होगी। लेकिन अट्ठाईस और उनतीस अप्रैल को चूरू, झुंझुनू, सीकर, अलवर, जयपुर, दौसा, नागौर, अजमेर, टोंक, सवाईमाधोपुर, करौली, धौलपुर, भरतपुर सभी जिलों पर यानी अट्ठाईस, उनतीस और तीस अप्रैल को यहाँ पर देखा जाए तो कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर खंड तेज बारिश, ओलावृष्टि और बारिश के साथ में तेज हवाएं भी चलने की संभावना है। लेकिन एक मई के आसपास में कुछ बारिश फिर से हल्की रात मिलने की संभावना है। लेकिन दो मई की रात्रि से लगाकर तीन और चार मई को देखा जाए तो यहाँ पर फिर से बारिश में हल्की बढ़ोतरी होने की संभावना है।
बिकानेर संभाग की बात करें, आज 25 अप्रैल का बिकानेर संभाग के ज़्यादातर क्षेत्रों में मौसम शुष्क बना रहेगा, लेकिन 26 अप्रैल का भी ज़्यादातर क्षेत्रों में लगभग 90 परसेंट मौसम शुष्क रहेगा। 10 परसेंट जगहों पर यानी 26 अप्रैल को कुछ भागों पर कहीं कहीं हल्की बूंदाबांदी हो सकती है, लेकिन 27 अप्रैल है, 28, 29 और 30 अप्रैल को देखा जाए तो गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू, नागौर के पश्चिमी भाग हैं, बीकानेर है, यहाँ पर सभी जिलों पर कहीं हल्की कहीं मध्यम से लगाकर तेज बारिश होने की संभावना है। छब्बीस अप्रैल को कुछ गंगानगर, हनुमानगढ़, चूरू के भाग है, कुछ नागौर के पश्चिमी भागों पर मात्र कहीं कहीं बूंदाबांदी होने की संभावना है। बीकानेर के ज़्यादातर क्षेत्रों में छब्बीस अप्रैल का मौसम ज़्यादातर लगभग नब्बे परसेंट शुष्क रहेगा। दस परसेंट जगहों पर कहीं कहीं इक्का दुक्का जगहों पर बूंदाबांदी हो सकती है छब्बीस अप्रैल को, लेकिन सत्ताईस अप्रैल से यहाँ पर बारिश में बढ़ोतरी होने की संभावना है। छब्बीस से लगाकर तीस अप्रैल के बीच में लगातार बारिश का दौर हर दिन में देखने को मिलेगा। तो ऐसा रहेगा लगभग अगले चौबीस घंटों से लगाकर एक सप्ताह के दौरान मौसम। जय हिंद, जय राजस्थान।